हेलो दोस्तों, मेरा नाम Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. UPTET 2020 का नोटिफिकेशन और Aided Junior High School शिक्षक भर्ती परीक्षा की लेटेस्ट अपडेट आज की क्या है दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं। बिल्कुल ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आ गई है और आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। तो दोस्तों ये तो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे ही दिया था कि पीएनपी के नए सचिव संजय उपाध्याय ने 5 जुलाई को पीएनपी ज्वाइन कर लिया था। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी संजय उपाध्याय ने पदभार संभालते ही मीटिंग का दौर शुरू कर दिया। 5 जुलाई को भी मीटिंग हुआ था और 6 जुलाई कल के डेट में भी मीटिंग हुई थी, लेकिन परीक्षा तारीखों पर कोई फाइनल फैसला नहीं हुआ। अभी फ़िलहाल जो मीटिंग्स हो रही है इसमें नए सचिव साहब पीएनपी की कार्य प्रणाली को समझने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही साथ कौन-कौन सी परीक्षाएं हो गई हैं, कौन सी लंबित हैं, ये सारी जानकारी सचिव साहब ने अब ले ली है। तो जैसा मैंने आपको बताया था पहले ही कि नए सचिव साहब जैसे ही ज्वाइन कर लेंगे 2-3 दिनों के अंदर परीक्षाओं की तारीखों पर निर्णय लिया जा सकता है और दोस्तों वही होने वाला है और आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ आ रही है। खबर मिल रही है कि नए सचिव साहब अगले 1 से 2 दिनों में जा रहे हैं लखनऊ, वहां पर शासन से वार्ता करेंगे और उसके बाद परीक्षाओं की तारीखों पर फैसला ले लिया जाएगा। तो आपका जो लंबा इंतज़ार था, चाहे वो यूपी टेट हो या Aided Junior High School भर्ती परीक्षा हो, दोनों पर फैसला बहुत ही जल्द होने वाला है। बात करें यूपी टेट का तो जी न्यूज की खबर आप यहां पर देख पाएंगे कि यूपी टेट के नोटिफिकेशन पर फैसला बहुत ही जल्द होने वाला है और यूपी टेट का नोटिफिकेशन दोस्तों जुलाई में ही आएगा, ये तो बिल्कुल तय है। यूपी टेट के नोटिफिकेशन का इंतज़ार कर रहे लाखों छात्रों का इंतज़ार अब बहुत ही जल्द समाप्त होने जा रहा है। पहले यूपी टेट की परीक्षा 11 मई को होने वाली थी, बाद में इसे बढ़ाकर 25 जुलाई किया गया, लेकिन अब जुलाई में भी परीक्षा नहीं हो रही है। और जो नई तारीखें हैं आवेदन की वो बताया गया है 15 जुलाई। 15 जुलाई से ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे और इसी दिन इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों जो खबर हमें मिल रही है उसके अकॉर्डिंग 16 से लेकर 20 जुलाई के बीच में हर हाल में यूपी टेट का नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा और इसके आवेदन शुरू हो जाएंगे। 20 जुलाई से पहले पहले आवेदन शुरू होने हैं, इसकी जानकारी हमें मिल चुकी है। तो आप लोग दोस्तों यूपी टेट की तैयारी में लग जाइएगा। और परीक्षा कराए जाने की जो संभावित तिथि है वो सितंबर में है, सितंबर में यूपी टेट कराया जाएगा। तो अगर आपने अभी तक यूपी टेट क्लियर नहीं किया है तो लग जाइए, क्योंकि सितंबर में इसकी परीक्षा होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं। साथ ही साथ Aided Junior परीक्षा पर भी फैसला बहुत ही जल्द हो जाएगा, जैसे ही नए सचिव साहब शासन से वार्ता कर लेते हैं और यूपी टेट से पहले पहले ही इस परीक्षा को कराया जाएगा। इसी के साथ साथ दोस्तों Aided Junior में 50% का जो मामला है उसको लेकर 6 जुलाई को कोर्ट में सुनवाई होनी थी ऑनलाइन माध्यम से, आप लोगों को पता है दोस्तों कि एनसीटीई ने ग्रेजुएशन में 50% की बाध्यता को समाप्त कर दिया है, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो शासनादेश जारी किया गया था उसमें 50% की बाध्यता रखी गई है बीएड के छात्रों के लिए। इसको चैलेंज किया गया कोर्ट में और 6 जुलाई की जो सुनवाई होनी थी वो नहीं हो पाई। वकीलों के माध्यम से खबर मिली कि लिंक जो आता है वर्चुअल सुनवाई के लिए वो आया ही नहीं। देखना होगा इसमें अगली सुनवाई कब होती है। जैसे ही हमें डेट पता चलता है अगली सुनवाई का, मैं आपको इसकी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। अब आपको पता ही है दोस्तों, जब मामले कोर्ट में जाते हैं तो फिर लंबे खींचते हैं। जैसे ही हमें अगली इन्फॉर्मेशन मिलती है आपको इसके बारे में भी अपडेट मैं कर दूंगा। दो बड़ी परीक्षाओं पर फैसला जल्द होने वाला है अगले एक से दो दिनों में। इसी तरह की लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा दोस्तों, ताकि आपको हमारे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thanks for watching.